इस बजेट में continuity का confidence है। ये बजेट विक्सीद भारत के चार स्थम युवा, गरीब, महिला और किसान सभी को empower करेगा। निर्मला जी का ये बजेट देश के भविश के निर्मार का बजेट है। इस बजेट में 2047 के विक्सीद भारत की नीव को मजबूत करने की गारंटी है। मैं निर्मला जी और उनकी टीम को बहुत-बहुत बधाई देता हूं। साथियों इस बजेट में युवा भारत की युवा आकांग्षाओं का भारत की यंग एस्पिरेशन्स का प्रतिमिम्भ है। बजेट में दो महत्वपूर नीणे ले गए हैं। रिसर्च और इनोवेशन पर एक लाग करोड रुपय का फंड बनाने की गोशना की गई है। बजेट में स्टार्ट अफ को मिलने वाली टैक्स शुट के विस्तार का भी एलान किया गया है। साथियों इस बजेट में फिस्कल डेफिसिट को नियंत्रण में रखते हुए है। कैपिटल एक्सपेंडिचर को ग्यारा लाख ग्यारा हजार एक सो ग्यारा करोड रुपय की एतिहासित उंचाई दी गई है। अर्थ साथियों की भाषा में कहें तो एक प्रकार से स्वीट स्पोट है। इससे भारत में 21 सदी के आधुनिक इंफ्रास्रक्टर के निर्मार के साथ ही युवंगों के लिए अंगिनित रोजकार के नए अवसर तयार होंगे। बजेट में बंदे भारत स्टेंडर की 40,000 आधुनिक बोगियात बना कर उन्हें सामान्य यात्री ट्रेनों में लगाने का एलान किया गया। इसे देश के अलग-अलग रेल रूट पर करोडों यात्रियों में आराम दायक यात्रा का अनुभव बढ़ेगा। साथियों हम एक बड़ा लक्ष ताय करते हैं। उसे प्राप्त करते हैं और फिर उससे भी बड़ा लक्ष अपने लिए ताय करते हैं। गरीबों के लिए हमने गाओं और शहरों में चार करोड चे अधिक घर बनाए। अब हमने दो करोड और नए घर बनाने का लक्ष रखा है। हमने दो करोड महिलाओं को लगपती दीदी बनाने का लक्ष रखा था। अब इस लक्ष को बढ़ाकर तीन करोड लगपती दीदी बनाने का कर दिया गया है। आईशमान भारत योजना ने गरीबों की बहुत मदद की है। अब आंगनवाडी और आशा वरकर उन सब को इस योजना का लाब मिलेगा। साथियों इस बजेट में गरीब और मद्दमबर को एमपावर कर दें। उनके लिए आएके नए अउसर बनाने पर भी बहुत जोर दिया गया है। रूप टॉप सोलर अभ्यान में एक करोर परिवारों को सोलर रूप टॉप के माद्दम से मुप्त बिजली प्राप्त होगी। इतना ही नहीं सरकार को अतिरिक्त बिजली बेच कर लोगों को पंदरा से बीस हजार प्रतिवर्ष की आए भी होगी। और यहर परिवार को होगी। साथियों आज जीस इंकम टैक्स रेविशन स्कीम की गोशना की गई है। उससे मद्द्वर के करीब एक करोर लोगों को बड़ी रात मिलेगी। पिछली सरकारों ने सामान्य मानवी के सिर पर दसकों से ये बहुत बड़ी तलवार लटका कर रखी थी। आज इस बजेट में किसानों के लिए भी बहुत महत्रुपों और बड़े निर्णे लिए गए हैं। नेनो डीएपी का उप्योग हो। पश्वों के लिए नई योजना हो। पी-म मत्स संपदा योजना का विस्तार हो। और आत्मन निर्भर ओयल सीड़ भ्यान हो। इससे किसानों की आय भड़ोगी और खर्च कम होगा। मैं एक बार फिर सभी देश वास्यों को इस अइतिहासिक बजेट के लिए शुपकामनाय देता हूँ। बहुत-बहुत धन्यवाद। जादी आपणों को आमों वीडियो टी भल लगिला। तेवे आमों चैनल को लाइक, शेर और सब्सक्राइब करिबा कुछ जमा भी बोलनतु नहीं।